स्वागत है दोस्तों आप सभी का रिवेंज ओव दिश्टिल फैंक के एपिसोड फाइब में एपिसोड के स्टार्टिंग में सरबरस से पंजा खाने के बाद वाइकर दूर जाकर गिरता है और उसके मुझे खुन भी निकला था और थोड़ी दिर के लिए वो तो बेहुस भी हो गया था और जब उसे होस आता है वो अपने सामने सरबरस को खड़ा हुआ देखता है जिसे देख वाइकर सोच रहा था सरबरस ने मुझे पर एक डायरेक्ट हमला किया था जिस वज़े से मुझे मेरे बाय हाथ में बहुती ज़्यादा दर्द हो रहा है कहीं मेरा हाथ कड़ तो नहीं गया पर वाइकर देखता है कि नहीं उसका हाथ कटा नहीं है पर उसके हाथ में पंजो के गहरे निसान है वाइकर सोचने लगता है कि मुझे पता है कि सरवरस जखमी है पर मेरे हाथ में बस इतनी ही चोट लगना क्या ये स्टिक्स रिवर के एफेक्ट के वज़े से हुआ है मतलब स्टिक्स रिवर ने मेरे जान बचा दी है पर अभी सरवरस के हमले से वाइकर जंप करके बचता है और वो सोच रहा था कि अपर डेमेस तो अभी भी है जिसके वज़े से हमें एक दूसरा हिट नहीं ले सकता हूँ अभी सिचोशन बहुती जादा डिफिकल्ड हो गई है पर एक एक सिचोशन से बाहर निकलने के लिए और अभी सबसे बेश डिसिसन यही है कि यहां से अपने जान बजा कर भागो अगर सरवरस इंजड ना होता तो भी वाइकर के दो टुकड़े हो चुके होते और वाइकर अ इस आरेन फैंस को पार कर जाता हूं तो मैं रेस्ट्रिक्टर्ड एरिया से बाहर चला जाओंगा और जब तक मैं उस जगे पर पहुंचाता हूं जो कि मैंने तैयार करके रखी है वहां पर मुझे कुछ भी नहीं होगा पर अगर उससे पहले में पकड़ा जाता हूं तो मे आगे जाना है बस थोड़ा और और वाइकर किसी तरह जम वगेरा करके वहां पर पहुंचाता है और वो बस सरवरस से बाल बाली बचा था सरवरस उसे बस पकड़ने ही वाला था तब ही वह वाइकर के बनाए हुए गड़े में किर जाता है जिसके अंदर बहुत से भाले भ करके रखी थी सरबरस भी वही सेंट स्पीसिस के हैं जो के हैलाउंड के थे दी कैना इंड मॉंस्टर्स और मैंने जो ब्लडी बीन के एसंस को लकडी के वाले पर लगा कर रखा था वो उसके लिए पोईजन के तरह काम करेंगे और हम देखते हैं कि सरबरस फिर से जम करके सतम हो चुके हैं वाइकर कहता है कि क्योंकि तुम एक हाई रेंकिंग मॉस्टर हो मुझे लगाए था कि तुम इतनी इसली तो नहीं मरोगे और वाइकर बहुत तेजी से एक लखड़ी का वाला फेकता है जो के जाकर सरबरस के पीट पर लगता है पर इसके बाद भी सरबरस आगे आने लगता वाइकर पर हमला करने पर वाइकर वहीं पर ही खड़े रहकर एक से साथ तक गिंती करता है जिसके बाद सरबरस बिल्कुल वाइकर के सामने आकर मरता है और इसके साथ वाइकर एक चेन के सांस लेता है और कहता है कि exactly seven steps तो rumors बिल्कुल सही है अभी मैंने जो लकडी का भाला फेका था वो दूसरे वालों से अलग था उसमें मैंने बलडी मामबा के जहरीले फैंग को लगा दिया था जो कि एक बार लगने से ही तुम seven steps से जादा आगे नहीं चल सकते हो और अच्छी बात यह रही कि जब मैं छोटा था तभी मैंने इसे चुपा रख रहा था हो सकता है कि वो मेरा witness बनेगा पर अभी कुछ और है जो कि मुझे करना है सरवरस गेट कीपर होते हैं जो कि अपने territory को protect करते हैं तो इसका मतलब यह भी अपने territory को ही प्रोटेक्ट कर रहा होगा मतलब डेंजिन भी कहीं आसपा से होगा डेंजिन एक mysterious place है जहा कि मोटे मोटे मौस्टर से लड़ना एवोड कर सकता हो और सुखी मिटी सड़े पत्ते पेरो के निसतन अर्य लार इनका चन युद्र कर पहुं सकता हूं और Queensland मिल फैनल ना और अब के-लियर तो बिलकुल भी नहीं यहाँ संस्कर कर सकता हो जो कि इस rotten surface के नीचे से आ रही है और मैं पूरा स्योर हूँ कि इस अभी तक clear किया नहीं गया है और मुझे यहाँ पर कोई light भी दिखाएं नहीं दे रही लगता है कि मैंने जितना सोचा था यह उससे भी जादा deep है मैं तो यह बात सोच रहा हूँ कि इसके अंदर कौशे कौशे ट्रेजर मेरा इंतजार कर रहे होंगे और वाई के रिये कहने के बाद अंदर जाने लगता है और यह एपिसोड यहीं पर ही खत्म हो जाती है